राज। भारतीय जनता पार्टी ने विधायक दल की बैठक में भूपेंद्र पटेल को गुजरात का अगला मुख्यमंत्री चुना है। आपको बता दें कि विजय रूपानी ने शनिवार को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। गुजरात के नए मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल घाटलोडिया सीट से विधायक हैं। इस सीट से आनंदीबेन पटेल भी विधायक रह चुकी हैं। भूपेंद्र पटेल को आनंदीबेन पटेल का बेहद करीबी माना जाता है। तो गुजरात के नए सीएम के तौर पर नाम जो है वो सामने आ गया है। अब भूपेंद्र पटेल होंगे गुजरात के नए मुख्यमंत्री। काफी सारे नाम चर्चा में थे, हम कई सारे नामों की कल बात कर रहे थे, आज भी बात कर रहे थे, लेकिन जो नाम सामने आया है काफी चौंकाने वाला है। और कारण ये भी है कि जो नाम चर्चा में थे उनमें सहमति नहीं बन पा रही थी। अगर किसी को बनाते हैं तो दूसरा नाराज हो जाता है। और ये जो नाम है भूपेंद्र पटेल का, इनका विवादों से कोई नाता नहीं है और एक साफ सुथरी छवि है। और इसी खबर पर गुजरात से हमारे सहयोगी मुकेश गोहिल जुड़ गए हैं। मुकेश जी, जो भूपेंद्र पटेल को एक बड़ी जिम्मेदारी दी गई है, इसका सबसे बड़ा कारण ये माने कि उनकी छवि जो है साफ सुथरी है और विवादों से दूर दूर उनका कोई नाता नहीं है। तो विरोधाभास की जो खबरें आती हैं एक दूसरे के विरोध करने की, उस पर भी विराम लग गया और सबकी सहमति बन गई।
जी सही बात है, क्योंकि भूपेंद्र पटेल जो ऐसे इंसान थे और आनंदी आनंदीबेन जब सीएम थी वहाँ पर अहमदाबाद गांधीनगर में, तब भी वो भूपेंद्र पटेल उसके साथ ही जुड़े हुए थे। और वो सबसे पहले तो वो म्यूनिसिपालिटी में, मतलब अहमदाबाद एएमसी में वो चेयरमैन रह चुके हैं, औरा में भी वो चेयरमैन रह चुके हैं और काफी उसको अनुभव भी है। लेकिन क्या है कि दूसरा अगर कोई पटेल लाता है इसमें तो विवादों से, संपूर्ण विवादों से वो भर जाता। इसीलिए भूपेंद्र नाम का, भूपेंद्र पटेल जी का नाम उसने सिलेक्ट किया है।
जी मुकेश जी, और जो खास बात यह है, जो मुख्यमंत्री थे विजय रूपाणी, उन्होंने भी इनके नाम पे सहमति जताई, सबसे पहले इनके नाम को आगे रखा।
हाँ, उसके, उसने ही पहले ही उस विजय भाई रूपाणी ने उसका नाम प्रस्ताव किया और सभी विधायकों ने उसको, उसको राजी से संभाल लिया।
बिल्कुल कोई विरोध नजर नहीं आया, सब राजी खुशी से इस नाम पर सहमति बनी। अब देखने वाली बात होगी कि सीएम के पद में रहते हुए कितनी सारी सेवाएं जनता को वो दे पाएंगे। शुक्रिया मुकेश जी। तो गुजरात को नया सीएम मिल गया है, भूपेंद्र पटेल गुजरात के नए सीएम होंगे। और सबसे खास बात यह है कि उनके नाम को लेकर किसी भी तरह का विवाद सामने नहीं आया, सबकी सहमति से इनके नाम पर सहमति बनी है। अब बात करेंगे जिंदगी पर।